जंगली हाथियों को भगाने गई टीम में शामिल वन रक्षी जसबीन सालगर आइंद को अचानक एक हाथी ने सूंड से उठाकर पटक दिया, वहीं पैर से कुचलने का प्रयास किया। जंगली हाथी के चिंघाड़ने की आवाज पर आसपास से जुट आए ग्रामीणों का शोर सुनकर हाथी जंगल की तरफ चला गया। काल के गाल में समा गए वनरक्षी खूंटी के कर्रा विभाग में तैनात थे। दिल झकझोर देने वाला यह वाकया खूंटी के कर्रा प्रखंड के कुन्हप्पा तिरला जंगल में हुआ। टीम में फॉरेस्टर शशि भूषण सहाय, वनरक्षी रेशमा गुड़िया, संदीप कुमार और जसबीन सालगर आइंद शामिल थे। जसबीन की जान चली गई। गांव के कुछ बच्चे जंगली हाथी को देख खूब शोर मचाने लगे। वनरक्षी जसबीन उन्हें ऐसा करने से मना कर रहे थे। वह बच्चों को वहां से भगा रहे थे। तभी एक जंगली हाथी ने अचानक जसबीन को अपने सूंड से उठाकर जमीन पर पटक दिया। यह दृश्य देख जब ग्रामीण जोर जोर से शोर मचाने लगे तो हाथी जंगल की तरफ हो लिया। इससे पहले जंगली हाथी ने चीदी गांव के पास घास काट रहे मानुएल हेमरोम को लात से मारकर जख्मी कर दिया। वहीं जंगली हाथियों के झुंड ने गुमड़ू गांव में रहने वाले रामशरण सिंह के घर का शटर तोड़ घर में रखे लगभग पाँच क्विंटल धान को चट कर लिया। भुक्तभोगी रामशरण ने बताया कि हाथियों द्वारा शटर तोड़े जाने के बाद घर के सारे लोगों की डर से हालत खराब हो गई थी। वहीं हाथियों ने गांव में कई खेतों में लगे धान के बिचड़े को भी खा लिया, उन्हें रौंद कर पूरी तरह से बर्बाद कर दिया। जंगली हाथियों के आतंक से पूरा गांव डरा सहमा हुआ है। गांव के कुछ लोगों ने बताया कि शनिवार की दोपहर जंगली हाथियों को भगाने कर्रा वन विभाग की एक टीम आई थी। टीम कुन्हप्पा तिरला जंगल से हाथियों को भगा रही थी। तभी वनरक्षी जसबीन के साथ बड़ा हादसा हो गया। गंभीर रूप से जख्मी जसबीन को पहले पास के एक अस्पताल में ले जाया गया, जहां से उन्हें रिम्स रेफर कर दिया गया। रास्ते में ही उन्होंने दम तोड़ दिया।